नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका मेरे यूट्यूब चैनल पे। तो मैं आज आपको बताऊंगा कि यूट्यूब पर जो आप छोटी-छोटी गलतियां करते हैं वो क्या गलतियां हैं, उसको नहीं करना है और उसको क्यों नहीं करना है, उसके क्या फ़ायदे हैं और क्या नुकसान है। दोस्तों दोस्तों जो इसमें नुकसान है मैं आपको बता देता हूं। पहली जो गलती है सभी यूट्यूबर्स करते हैं, छोटी-छोटी गलतियां जो है तो उसमें ज़्यादातर आप किसी भी प्रोडक्ट, मान लीजिए कोई भी ब्रांड है, कोई भी प्रोडक्ट है, उसका आप नाम ले लेते हैं, उसका बिना मतलब का नाम लेके उसका रिव्यू कर देते हैं, ये चीज़ गलत होती है। क्योंकि दोस्तों जब तक आप स्पॉन्सर नहीं ले रखे हैं तो आप अगर इसका रिव्यू करते हैं, इसके बारे में बताते हैं, तो उससे आपका जो चैनल है वो नीचे लेवल की तरफ जाता है और जो भी आपको स्पॉन्सर मिलने वा-, मिलने वाला होता है वो तो बोल देता है कि यार ये तो मेरा पहले से ही रिव्यू कर रहा है, इसको मैं क्यों पैसा दूं, क्यों स्पॉन्सर मैं इससे करवाऊं। तो इस तरीके से आप, अ, जो है चैनल में कम, अ, जो कमाई है आपकी जो चैनल से वो कम हो जाएगी और इस तरीके से आपको जो स्पॉन्सर मिलने होंगे वो नहीं मिलेंगे। अब बात करते हैं नेक्स्ट लेवल की दोस्तों। तो नेक्स्ट जो लेवल है वो होता है ज़्यादातर आप लोग जो भी, अ, गलत लैंग्वेज और गलत वीडियो का इस्तेमाल करते हैं। गलत लैंग्वेज यानी कि किसी को गाली देना, किसी के बारे में उल्टा सीधा बातें करना, ये चीज़ें यूट्यूब पे बिल्कुल भी सूट नहीं करती है। ये इसके गाइडलाइन के खिलाफ है। इससे आपको जो चैनल है उसमें स्ट्राइक आ जाएगा और आपका वीडियो भी जो है, अ, आपको हटा दिया जाएगा 24 घंटे के अंदर और आपकी मेहनत भी बेकार हो जाएगी, आपका चैनल भी बंद हो सकता है दोस्तों। इस तरीके के वीडियो बिल्कुल भी यूट्यूब पे ना डालें। और हार्मफुल जो वीडियो होती है वो दोस्तों होती है, मान लीजिए किसी का, अ, मर्डर हो रहा है या फिर किसी का गला कट रहा है, कोई सुसाइड कर रहा है, किसी को कोई मार रहा है जिसमें ब्लड आ रहा है, इस तरीके के वीडियो आप यूट्यूब पे नहीं डाल सकते हैं। ये भी आपका जो है यूट्यूब के गाइडलाइन के खिलाफ आएगा। ये भी वीडियो आपको 24 घंटे के अंदर ही डिलीट हो जाएगी, तो आपकी जो मेहनत है वो भी बर्बाद हो जाएगी, आपका चैनल भी डिसेबल हो सकता है दोस्तों। अब बात करते हैं नेक्स्ट टॉपिक पे। तो नेक्स्ट टॉपिक जो है दोस्तों वो होता है कॉपीराइट का। जो कॉपीराइट का है तो इसमें कई सारे youtuber को यही पता होता है कि सिर्फ 15 सेकंड या 30 सेकंड की वीडियो ही हम इस्तेमाल करेंगे तभी हमारा कॉपीराइट नहीं आएगा, वरना कॉपीराइट आएगा। तो आपको मैं दोस्तों बता दूं, किसी भी गाने या वीडियो को अगर 30 सेकंड या उससे कम की यानी 15 सेकंड का ही इस्तेमाल करते हो तो इसमें भी आपको कॉपीराइट आ सकता है। मैंने अभी तक जो रिकॉर्ड देखा है वो सिर्फ 9 सेकंड में ही आपको कॉपीराइट मिला हुआ है। मैं इस चीज़ को गारंटी के साथ आपको बता दूं। तो दोस्तों जो मेरा एक फ्रेंड्स है उसका जो, अ, वीडियो है वो एक प्रैंक चैनल पे है। तो जो उसका प्रैंक चैनल है उसमें उसने गाने को इस्तेमाल किया था, सिर्फ 9 सेकंड का ही गाना था और उस गाने पे उसका येलो डॉलर, येलो डॉलर आ गया, यानी उसकी कमाई बिल्कुल भी आधी हो गई। तो उसका जो, जो वीडियो था वो काफ़ी मिलियन पे व्यूज है, लेकिन उसकी जो कमाई है वो जीरो पे आ गई। तो दोस्तों इस तरीके से आपका जो वीडियो है और मेहनत है वो बेकार हो जाएगी। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपको ये चीज़ पसंद आई होगी। और जाते जाते एक छोटी सी चीज़ और बता दूँ कि जो तब तक मेरे वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। अब मैं बताता हूँ, जैसे कि आप मान लीजिए गूगल, ये चीज़ कोई नहीं बताएगा आपको, जो गूगल है, गूगल का जो इमेज है, इमेज जो इस्तेमाल करते हैं आप किसी इमेज को, यानी 10 से 15 सेकंड तक आप कंटिन्यू स्क्रीन पे दिखा देंगे गूगल की इमेज, तो वो भी कॉपीराइट दे देता है। वो इसलिए दे देता है क्योंकि गूगल के यार सारा प्रोडक्ट उसी का तो है, यूट्यूब, गूगल, एडसेंस वेडसेंस जो भी हम यूज कर रहे हैं, काफ़ी सारी ऐसी चीज़ें हैं और आज ज़्यादातर गूगल की है, उसमें गूगल की पकड़ है, उसको पता होता है, उसके सर्च इंजन में सारी चीज़ें होती है, इसलिए वो जब वीडियो यूट्यूब पे अपलोड होता है उसी टाइम यही सर्च करता है कौन सा कॉपीराइट है, कौन सा क्या चीज़ है, कौन सा क्या डबल है, कौन सा क्या डुप्लीकेट है, वो यही चीज़ें चेक करता है। अगर उसमें थोड़ा सा आप चेंजमेंट कर देंगे तो कोई दिक्कत नहीं, अगर सेम टू सेम डाल देंगे तो गूगल पकड़ लेगा और आपको इसमें कॉपीराइट दे देगा। इस तरीके से आप इससे बच सकते हैं, इन चीज़ों को ना इस्तेमाल करें और अपने वीडियो को, अपने चैनल को सेफ रखें और सेफ जर्नी करें। दोस्तों हमें पता होता है कि बहुत ही टाइम लगता है एक यूट्यूब चैनल को सक्सेस होने में। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों आपको वीडियो बिल्कुल भी पसंद आई होगी और वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं नेक्स्ट टॉपिक के साथ।